हर हर महादेव। दोस्तों, आज का राशिफल तीन जून दो हज़ार चौबीस, दिन सोमवार। मेष राशि। आज जून महीने का तीसरा दिन मेष राशि के जातकों के लिए लाभदायक रहेगा। इन्हें धन वृद्धि से आज खुशी मिलेगी। वैसे आपको आज काम के साथ ही साथ पारिवारिक जीवन पर भी ध्यान देना होगा। बच्चों के साथ आपको आज समय बिताने का मौका मिलेगा, जिससे बच्चों के साथ आपका रिश्ता और भी बेहतर बनेगा। आज शनिदेव के दर्शन करें और तेल चढ़ाएं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है तिरानवे प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। वृषभ राशि। वृषभ राशि के सितारे कहते हैं कि आज आप कलात्मक और रचनात्मक कार्यों में रुचि लेंगे। आपको किसी लक्ष्य को पाने में भी आज सफलता मिलेगी। सामाजिक कार्यों में आपका मन लगेगा और मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति भी होगी। आपके कार्य व्यवहार से जुड़े मामले आपको आज लाभ दिला सकते हैं। आज शनि स्तोत्र का पाठ करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है चौरासी प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मिथुन राशि। आज का दिन मिथुन राशि के जातकों के लिए बेहद खास रहने वाला है। सितारे कहते हैं कि आज आप अपने जीवन साथी को शॉपिंग पर ले जा सकते हैं, जिससे आपका धन खर्च बढ़ेगा। साथ ही आज बच्चों की खुशी के लिए भी आज आप धन खर्च करेंगे। वैसे आज आपको निवेश बहुत सोच समझकर करना चाहिए। आज गणपति को दूर्वा चढ़ाएं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है अट्ठासी प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। कर्क राशि। कर्क राशि के लिए आज सितारे बताते हैं कि आर्थिक मामलों में आपको आज सजग और सतर्क होकर काम करना होगा। आज पढ़ने लिखने में आपकी रुचि रहेगी। ज्ञान विज्ञान का आपको आज लाभ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आप अच्छा प्रदर्शन करके नाम कमाएंगे और आपको कोई बड़ा लक्ष्य हासिल हो सकता है। आज सफेद चंदन का तिलक लगाएं एवं भगवान शिव को तांबे के लोटे से जल दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा मरून और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है इक्यासी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। सिंह राशि। आज का दिन सिंह राशि के जातकों के लिए उत्साहवर्धक रहेगा। आपको आज मान सम्मान की प्राप्ति होगी। धार्मिक और सामाजिक कार्यों में भी आप इस महीने भाग ले सकते हैं। आज आपको एक से अधिक स्रोतों से धन लाभ होता नजर आ रहा है। कार्यक्षेत्र में आपको अपनी इच्छा के अनुसार काम मिलने से खुशी रहेगी। आज गायत्री चालीसा का पाठ करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन लाभप्रद रहेगा। आज का दिन आपके लिए कोई नया काम शुरू करने के लिए अच्छा रहेगा। आपके लिए आज सलाह है कि व्यापारिक मामलों में आपको किसी पर भी आंख मूंद कर भरोसा नहीं करना चाहिए। आपके रुके हुए काम जरूर पूरे होंगे। आज भगवान विष्णु जी की आराधना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा जामुनी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है छिहत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। तुला राशि। आपको आज जोश में होश खोने से बचना चाहिए। आर्थिक फैसले आज बहुत ही सोच समझ कर लें। अति उत्साह में आज नुकसान होने का भय बना हुआ है। सितारे इस बात की ओर संकेत कर रहे हैं कि अगर आप कारोबार में उधार लेन देन करने की सोच रहे हैं तो आज इस विचार को मन से निकाल दें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। आज किसी गरीब कन्या को वस्त्र का दान कर दे तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है बहत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। वृश्चिक राशि। आपको आज किसी सौदे में अच्छा मुनाफा मिल सकता है। प्रॉपर्टी में जो लोग धन लगाना चाह रहे हैं या घर मकान खरीदना चाह रहे हैं, उनको आज अपने प्रयास में सफलता मिलेगी। मित्रों के साथ संबंधों में घनिष्ठता बढ़ेगी और साथ में मनोरंजक पल बिता सकेंगे। आज शनि स्तोत्र का पाठ करें और किसी निर्धन व्यक्ति को धन का दान कर दे तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा कत्थई और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है अड़सठ प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। धनु राशि। धनु राशि के जातक आज कामकाज में व्यस्त रहेंगे। आपको आज परिश्रम का पूरा लाभ भी मिलेगा। आपको किसी भी जोखिम भरे काम में हाथ आजमाने से बचना चाहिए, अन्यथा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें और किसी जरूरतमंद लोगों को भोजन का दान कर दे तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है तिरानवे प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मकर राशि। आज का दिन मकर राशि के जातकों के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। आज आपको मित्रों और सहकर्मियों का पूरा सहयोग मिलेगा और यदि परिवार में कोई विवाद है तो उसे बातचीत से सुलझाने का प्रयास करें। आर्थिक लेन देन के मामलों में आपको सावधान रहना होगा। आज शिव चालीसा का पाठ करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा केसरिया और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है तिरासी प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। पल बिताने का मौका मिलेगा। सांसारिक सुख के साधनों में वृद्धि होगी। अपनी ऊर्जा का उपयोग आप सकारात्मक दिशा में करेंगे, जिसका आपको पूरा लाभ भी मिलेगा। आज शनि स्तोत्र का पाठ करें और किसी निर्धन व्यक्ति को भोजन एवं धन का दान करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है चौरानवे प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए आज जून महीने का तीसरे दिन लाभकारी होने के साथ ही जिम्मेदारियों में वृद्धि करने वाला रहेगा। राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों पर काम का दबाव आज अधिक रहेगा, जिससे वे थोड़े चिंतित रहेंगे। संबंधियों से आपको पूरा सहयोग मिलेगा, लेकिन आपको किसी भी स्थिति में अपना संयम और धैर्य नहीं खोना है। आज पीले चंदन का तिलक लगाएं और शनि स्तोत्र का पाठ करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है छियानवे प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है।